आज मैं रिव्यू करने वाली हूं टी टी आइल का टी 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 ओयल यह मैंने ऑर्गनिक हर्वेस्ट का टी टी ओयल लिया है जिसका मैं आज रिव्यू करने वाली हूं टी टी ओयल यह एक तरह का ग्रीन टी एशेंशियल ओयल है टी टी ओयल का उप्यूग आप टचा से जूड़ी कई समस्याओं जैसे पंगल इंफेक्शन एकने एक नहीं पर अगर कट जाता है तो आप इसको लगा सकते हैं जिससे बहुत ही जादा रिलीफ मिलता है टी टी ओयल आप एक या दो गुदे टी ओयल की मिलाकर कॉटन बॉल की सहायता से अपने इंफेक्शन वाली जगह पे लगाएं जिससे आपको बहुत ही जादा आराम मिलेगा दूसरा जो है वह आपका नारियल के तेल में इसकी दो या तीन जॉप अगर आपने बालों की जड़ों में स्केल्ट पे लगाएंगे तो आपके बालों में जो डेंडर्फ है वह रिमूव हो जाएगा काफी हद तक की टीटी ओयल लगाते से में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जैसे की पहला टीटी ओयल को आप कभी भी अपने इसकिन पे आप डारेक्टी उसको अपलाई अपने इसकी प्रॉब्लम होज़कती है इसलिए आप जब भी अपने टीटी ओयल को यूज़ करें तो आप डेली जो आप मॉस्टराइजर अपने फेस पर लगाते हैं या फिर बार्दाम ओयल या पिर नारील का तील कोई भी ओयल ले आप उसमें दो या तीन बूर टीटी मैं आपको मना करें कि आप इसे अपने फेस पर डारेक्टी अपलाई ना करें यह और गैनिक प्रोड़क्ट है यह बहुत ही ज़्यादा बेनिफीशियल है इसे मैंने मार्केट से प्रचीस किया था यह मुझे फोर फिफ्टी का मिल गया था फोर फिटी का आप देख सकते ह अगर आप इसे बिल्कुल भी अपने फेस पर डारेक्टी अपलाई ना करें अब मैं इसे खोल कि आपको दिखा देती हूँ कि आपको कुछ इस तरीके की बॉटल में आता है और यह आपका देने मिल की बॉटल है यह मुझे फूर फिप्टी की प्राइस में मिल गया था अगर आप इसे ऑनलाइन पर चीज करते हैं तो आपको ज़रूर डिस्कांट मिल जाएगा आप अमाजोन से या फिलिप कार्ट से या फिर आपके अनस्दी की मार्केट से किसी भी मेडिकेल शॉप से आप इसको परचाईस कर सकते हैं और इसका यह एप्लिकेटर है इसकी जो यह बिलकुली वाटर बेस है यह आप जैसे इसे अपने फेस पे लगाएंगे यह आसानी से आपके फेस पे अब्सॉब हो जा कि अब्सुब है और अगर आपको कहीं किसी कीड़े ने काट लिया उन सब चीजों के लिए यह बहुत ही जादा बेनिफिशल है कई अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग दो तो प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में जरूरू बता है और मेरी चैनल को अब तक आपने सब् और लाइक करना तो बिल्कुल भी मन भूलेगा थैंक यू सो मच गाइस अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में